सो फ्लिपकार्ट एड सीरीज में आज बात करेंगे फ्लिपकार्ट के एड्स में bidding स्ट्रेटजी की। तो भाई मैंने जो वीडियो बनाई थी ना, मैंने इस वीडियो में आप लोगों को flipkart ads ऑप्टिमाइजेशन सिखाया था एंड मैंने इसमें बोला था कि आपको एड सीरीज चाहिए तो मुझे बता देना। बीस कमेंट मैंने मांगे थे, I guess इसमें तीस चालीस कमेंट्स थे एड सीरीज को लेके। तो भाई सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच, आपको इतनी पसंद आती है मेरी फ्लिपकार्ट की स्पेशली वीडियोस के लिए थैंक यू। दूसरी चीज़, आप चाहते थे तो डेफिनेटली मुझे वो बनाना ही था, तो उसके लिए मैंने एक आ, और काम किया है, मैं आपको सबसे पहले वो बता देता हूँ। सबसे पहले आपको जाना है हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट में मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है flipkart ads की, अलग से ये प्लेलिस्ट बनी हुई है। अगर आप व्यू फुल प्लेलिस्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे ऑलरेडी मैं flipkart ads पे ग्यारह वीडियोस बना चुका हूँ। तो ये लॉजिकली बारहवीं वीडियो रहने वाली है flipkart ads को लेके। अब हम थोड़ा डीप में जाएंगे, flipkart ads को जितना ज़्यादा समझेंगे उतना बेहतर रहेगा आपके लिए, राइट। तो सबसे पहले तो ये बेसिक वाली वीडियोस देख लेना, उसके बाद थोड़ी एडवांस वीडियोस भी हैं, कुछ रील्स भी मैंने डाली हैं जिनमें मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को शेयर करी थी। तो ये ग्यारह वीडियोज एटलीस्ट आप देख लेना, इनमें से जो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं इस वीडियो के एंड में दे दूंगा। चलिए, welcome to Rishi commerce, I am Rishi. सीधे हम वीडियो को स्टार्ट करेंगे और आज बात करेंगे flipkart cpc bidding strategy के बारे में। पिछली वीडियो में मैंने कुछ बेसिक्स भी क्लियर कर दिए थे आपके। चलिए मैं इसको म्यूट कर देता हूं, कभी-कभी व्हाट्सएप बच जाता है, ठीक है। ओके, सो आपको भी पता है जैसे ही आप फ्लिपकार्ट पर ऐड चलाने जाते हो, राइट, आप क्रिएट एड्स करते हो, आप उसमें डिटेल डालते हो, तो ये पेज खुल के आता है जहां पर आपको सीपीसी में, cpc Ads की हम यहां पर बात कर रहे हैं, अमेजॉन में हम इसको पीपीसी बोलते हैं, राइट, पे पर क्लिक, और यहाँ पर कॉस्ट पर क्लिक बोलते हैं फ्लिपकार्ट में। तो ये मैंने पैनल का स्क्रीनशॉट यहाँ पर अटैच किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जब आप यहाँ पर एडजस्ट बिड बाय प्लेसमेंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि कहाँ कहाँ आपको अपनी bidding लगानी है, उस पर यहाँ पर बात करते हैं, इस पे कैसे कैसे इसको एडजस्ट करना होता है। बिलीव मी, आप ऐड अच्छा, आप ऐड रेगुलर चला रहे हो, लेकिन इस तरीके से अगर नहीं चला रहे हो तो ऐड का जो रिजल्ट है वो बहुत वीक आपको मिलने वाला है। ऐसे ऐड चलाओगे जैसे मैं बोलूंगा तो बहुत बेहतर तरीके से चलने वाला है। चलिए सबसे पहले हम इनिशियली बात करेंगे कि किस टाइप के एड्स आपके लिए फेवरेबल हो सकते हैं। तो आज हम प्रॉपरली सीपीसी पे बीट पे बात करेंगे। सबसे पहले या तो आप एक ऐसे पर्सन हो जो अभी ब्रांड को स्टार्ट कर रहे हैं, अभी अभी आपने अपना ब्रांड नेम रखा हुआ है, आप उसका लोगो बना रहे हैं, आपने उसी का अभी ट्रेडमार्क के लिए अप्लाई करा हुआ है, आप में से कितने सेलर का ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड है वो टीएम लिख दो मेरे को एक बार कमेंट में, मैं समझ जाऊंगा किसका किसका टीएम है। ब्रांड नेम भी लिख देना अगर आप कंफर्टेबल हो थोड़ा, ऑब्वियसली आपका ब्रांड हाईलाइट हो जाएगा अगर आप चाहते हो तो। बाकी टीएम लिख देना जिसके पास रजिस्टर्ड ब्रांड है। तो जिसके पास रजिस्टर्ड नहीं है, अभी बस ब्रांडिंग की शुरुआत कर रहे हो आप, तो आप आओगे स्टार्टिंग अ ब्रांड कैटेगरी में, राइट। तो आपके लिए ये वाला एड सुटेबल रहेगा। ये वाला एड कौन है? आरओएसपी। ये वाला bidding सुटेबल रहेगी। आरओएसपी का मतलब है Rest, rest of search page. होता क्या है, थोड़ा डिटेल में नीचे पढ़ेंगे। स्मॉल ब्रांड है अगर आप, आपने ट्रेडमार्क ले लिया है, रजिस्टर्ड है, बट अभी जो है उतनी सेलिंग आपकी नहीं है, ब्रांड आप अभी अभी ग्रो आपका ब्रांड हो रहा है, सोशल मीडिया पेजेस भी आप बना रहे हो, वेबसाइट भी आप बना रहे हो, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों में आप सेलिंग कर रहे हो और कहीं ना कहीं आपके ब्रांड को लोग पहचान रहे हैं, ब्रांड से आपका सर्च कर रहे हैं, आपके ब्रांड से आपकी वैल्यू बन रही है, तो आप एक स्मॉल ब्रांड में आते हो, तो उस केस में आप पे ये वाली और ये वाली bidding सुटेबल रहेगी। अगर आप एक मीडियम ब्रांड हो, मीडियम ब्रांड का मतलब कोई छोटा मोटा ब्रांड नहीं, बहुत अच्छा स्टेबल ब्रांड आप बना चुके हो अपना, काफी टाइम से आपकी ब्रांडिंग हो रही है, आप इन्फ्लुएंसर्स मार्केटिंग भी कर रहे हो, आपका ब्रांड को लोग उस कैटेगरी में जान रहे हैं, तो ये मीडियम ब्रांड में आ गया, तो आपके लिए सारे जो bidding है वो एप्लीकेबल होते हैं। लार्ज ब्रांड्स मतलब बहुत लार्ज ब्रांड्स, मतलब जिनके नाम हम जो उस ब्रांड उस कैटेगरी की बात करें तो वही ब्रांड निकल के आता है। जैसे अगर हम मैं टी शर्ट्स की बात करूं तो प्यूमा तुरंत निकल के आता है, जूते की बात करूं तो एडिडास तुरंत, ये एकदम लार्ज ब्रांड्स में आ जाते हैं। तो सबसे पहले आप अपने ब्रांड को कैटेगराइज कर लो, क्योंकि advertisement is not about only getting sales but building the brand, right. तो यहां पर आपने सबसे पहले अपने ब्रांड को कैटेगराइज कर लेना है कि आपका ब्रांड अभी किस में आता है। मुझे आप चाहे तो कमेंट में बता सकते हैं, ब्रांड नेम लिख के मैं खुद भी सर्च कर लूंगा उसको, राइट। अब एक्चुअल में सीपीसी bidding होती क्या है, मैं डेफिनेशन बतानी भूल गया आपको। होता क्या है, मान के चलिए कोई भी बायर यहाँ पर फ्लिपकार्ट पर जाता है, राइट। फ्लिपकार्ट का ये मैंने वेब पेज ओपन करा हुआ है, वो वेबसाइट ऐप में भी जा सकता है। अब यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ टी शर्ट फॉर मेन, मैंने सर्च करा तो ये क्या हो गया, कीवर्ड हो गया। नेक्स्ट वीडियो जो मेरी इस सीरीज में रहेगी वो रहेगी कीवर्ड्स टारगेटिंग कैसे कर, कर सकते हैं, बेस्ट कीवर्ड टारगेटिंग क्या होती है। तो चाहिए तो ऑब्वियसली बेस्ट कीवर्ड टारगेटिंग लिख देना कमेंट में, जल्दी ले आऊंगा, अदरवाइज बहुत टॉपिक्स होते हैं मेरे पास। टी शर्ट फॉर मेन आपने जैसे ही सर्च किया, मतलब एक बायर ने, तो देखिए यहाँ पर टॉप में जो प्रोडक्ट आ रखा है इसके नीचे स्पॉन्सर्ड लिखा है, इसका मतलब इस पे सीपीसी एड चला हुआ है या आरओआई भी चला हो सकता है, बट इस पे स्पॉन्सर्ड लिखा हुआ है। अब जैसे ही कोई बायर यहाँ पे क्लिक करेगा, अभी आपका कोई पैसा नहीं कटेगा, लेकिन जैसे ही बायर ने यहाँ पर क्लिक किया, जैसे मैंने अभी भी क्लिक किया, तो एक क्लिक के यहाँ पर कुछ पैसे कटेंगे, तो उसको बोलेंगे कॉस्ट पर क्लिक। तो एक क्लिक पे आप चाहो तो एक रुपया की बात कर सकते हो, एक रुपए की bidding कर सकते हो, दो रुपए की bidding कर सकते हो, दस रुपए की bidding भी कर सकते हो। मान के चले आपने दस रुपए की bidding करी है। अब आप सोचो ये जो सेलर है इनका प्रोडक्ट टॉप में आ रहा है, इसका मतलब इन्होंने एक दो रुपए की bidding तो नहीं करी होगी। इन्होंने जो bidding करी होगी, bidding मतलब कहीं ना कहीं इसको हम क्या बोल सकते हैं, चलिए bidding से ही समझते हैं। तो bidding इसने जो करी होगी लगभग I guess पचास साठ रुपए की करी होगी, इतना भी हो सकता है, बोल रहा हूं मैं। वैसे ऑब्वियसली प्राइस इतना कम है तो इतना हाई तो कोई करेगा नहीं, बट फिर भी नौ रुपये, आठ रुपये, दस रुपये तक सेलर करते हैं टॉप में आने के लिए, राइट। इसके अलावा ये प्रोडक्ट आप देखोगे तो हो सकता है पाँच छः सात रुपये की bidding इसकी भी हो सकती है। कई प्रोडक्ट जो महंगे प्रोडक्ट्स हैं उनमें सौ सौ दो दो सौ रुपये की bidding जाती है, उसको हम कहीं ना कहीं एक कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट में ले सकते हैं, राइट। तो ये देखिए यहाँ पर, तो इस तरीके से जब आप ऐड चलाओगे सीपीसी तो वहां पर आपसे पूछा जाएगा कि आप कितनी bidding चलाना चाहते हो। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं थोड़ा जूम करता हूँ, your average bid, ये जो सेलर है इनके एवरेज बिड है 1.18, मतलब एक क्लिक पे एक रुपये अट्ठारह पैसे यहाँ पर कटेंगे। एवरेज बिड मतलब क्या है कि इन सारे पेजेस पे जो bidding आ रही है उन bidding का एवरेज क्या है, ठीक है। विनिंग बिड रेंज क्या है, 4.95 टू 110। देखिए 110 रुपए की भी bidding यहाँ पर कई सेलर कर रहे हैं, वो भी किसके लिए, ये देखिए प्रोडक्ट कैटेगरी क्या है, home and cleaning bathroom accessories है। तो आप विनिंग बिड से तो ऊपर ही रखिए, तभी आपके प्रोडक्ट बहुत ऊपर आने के चांसेस हैं। और 110 ऑब्वियसली हम कर नहीं सकते, बट बड़े ब्रांड्स इसमें करते हैं, ब्रांड बनाने के लिए वो 110 तक की भी bidding जो है वो रखते हैं। तो विनिंग बिड का मतलब होता है कि इस bidding और इस bidding के बीच में ही विनिंग पॉसिबिलिटी बन रही है, राइट। अब बात करते हैं, थोड़ा नीचे आ जाते हैं और यहाँ पर आपने देखा होगा एवरेज बिड हमने समझ लिया, विनिंग बिड हमने समझ लिया। अब bidding रेट कार्ड भी समझ लेते हैं। तो, तो अगर आप अपने पैनल पे जाओगे एडवर्टीजमेंट के, तो यहाँ पर आपको एक रेट कार्ड दिखाई देगा, देख रहे हैं। तो ये कोई वैसा रेट कार्ड नहीं है कमीशन का, ये रेट कार्ड है bidding का। इस पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस प्रोडक्ट पे किस कैटेगरी में कितनी bidding चल रही है अभी विनिंग की। तो आप इस पर क्लिक करके अपना प्रोडक्ट कंट्रोल एफ करके सर्च कर सकते हो अपनी कैटेगरी, राइट। तो ये तो आप समझ गए होंगे। अब थोड़ा नीचे आ जाते हैं और हम वन बाय वन समझते हैं कि कहाँ किस किस पेज पे, मतलब क्या क्या पेज पे bidding होती है और उस पेज को एक्चुअल में वो पेज होता क्या है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Homepage क्या होता है। तो अगर आप Homepage के लिए bidding कर रहे हैं, देखिए Homepage के लिए आप कब bidding करिए, जब आपका या तो मीडियम ब्रांड हो या तो लार्ज ब्रांड हो, अदरवाइज Homepage पे bidding करने का कोई मतलब नहीं बनता है, राइट। तो Homepage का मतलब क्या होता है, Flipkart app home page. Flipkart app होता है जो मोबाइल में, उस पर जब स्क्रॉल करेंगे फ्रंट में जो आता है उसको Homepage बोला जाता है। मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी अटैच कर रखा है। अगर आप फ्लिपकार्ट का Homepage ओपन करेंगे, flipkart App का, नीचे स्क्रॉल करते रहेंगे, पहले तो वो प्रोडक्ट आएंगे जो आपने रिसेंटली सर्च करे थे। धीरे धीरे आपको देखिए यहाँ पर नीचे आप आओगे तो यहाँ पर आपको कुछ products दिखेंगे। जो प्रोडक्ट, एक सेकेंड, हम्म, यहाँ पर have you tried these, have you tried these sponsored product. तो ये सारे जो products हैं ये sponsored हैं। तो इन्होंने Homepage के लिए काफ़ी अच्छी bidding करी है, इस वजह से इनका जो प्रोडक्ट है वो Homepage में विन कर रहा है, मतलब आगे आ रहा है।
बाकियों का भी आएगा बट बहुत लेट में आएगा, राइट। तो ये हो गया Homepage की bidding स्ट्रेटेजी, राइट। आगे आते हैं, दूसरा आ जाती है Top of Search Page. तो Top of Search Page क्या होता है, आप यहाँ पर देखिए एक लाइन लिखी हुई है Top of Search Page. तो Top of Search Page का मतलब क्या होता है, जब भी कोई बायर फ्लिपकार्ट की वेबसाइट या फिर ये देखिए वेब पेज या ऐप में कोई भी कीवर्ड सर्च करता है, आप देखिए यहाँ पर this is referred to the, सबसे पहले Search Page होता क्या है, थ्रू दी सर्च टर्म। जब भी कोई buyer through the search term पहुंचता है किसी पेज पे तो उसको Search Page कहते हैं। तो जैसे मैंने टी शर्ट फॉर मैन लिखा, सर्च किया मैंने, राइट, और मैंने यहाँ पर सर्च कर दिया, तो ये क्या है, सर्च टर्म इसको बोलेंगे। इससे मैंने सर्च किया है तो इससे जो भी product slot 1, 2 and 4 में आएगा of the search listing page, तो वो Top of Search Page कहलाया जाएगा। तो Top of Search Page मतलब क्या है, किसी बायर ने यहाँ पे प्रोडक्ट सर्च करा तो टॉप ऑफ, टॉप ऑफ ये Search Page है, इस Search Page के टॉप में 1, 2 और फोर्थ में जो प्रोडक्ट आएगा वो Top of Search Page की bidding मानी जाएगी। सिंपल है, लिखा हुआ है, this refer to the sponsored PLA on the, PLA kya hai, सीपीसी और ROI को PLA बोलते हैं, product listing ads on the slot 1, 2 and 4 on the search listing page. तो ये इसको बोलते हैं Top of Search Page में आप bidding कर सकते हो। ऑब्वियसली अगर आप देखिए Top of Search Page में कौन से ब्रांड कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए Top of Search Page में मीडियम ब्रांड्स कर सकते हैं, राइट। अब स्मॉल ब्रांड्स हैं आप तो क्या कर सकते हैं, आप रेस्ट ऑफ Search Page में कर सकते हैं, या स्टार्टिंग ए ब्रांड है तो आप रेस्ट ऑफ Search Page के लिए क्या कर सकते हैं, bidding को बढ़ा सकते हैं। ये देखिए रेस्ट ऑफ Search Page है तो यहाँ पर 1.18 है तो इसको हम बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे क्लिक कर करके इसको हम डबल कर सकते हैं। 1.8 से हम इसको विनिंग बिड रेंज में मतलब 4-5 से ऊपर लेके जा सकते हैं, राइट, तभी हम वहां पे विनिंग के चांसेस बनेंगे। अब होता क्या है रेस्ट ऑफ Search Page, देखिए यहाँ पर Top of Search Page हमने समझ लिया, राइट। ये जो जैसी किसी ने सर्च किया तो टॉप में जो एक दूसरे पे और चौथे पे जो प्रोडक्ट आया वो, अ, होता है आपका Top of Search Page, right. अब ये जो एड्स हैं ये लिमिटेड टाइम डील्स ये सब, ये सब इसमें नहीं इंक्लूडेड है, ये अलग से एड्स होते हैं तो इनको हम अभी इग्नोर करेंगे, आगे सीरीज में हम आगे इसको पढ़ेंगे। अब हो गया रेस्ट ऑफ Search Page. जैसे मैंने बोला अगर आप ब्रांड स्टार्ट कर रहे हैं या आप एक स्मॉल ब्रांड है तो आप rest of R O S P इसको बोलते हैं, रेस्ट ऑफ Search Page के लिए आप bidding हाई कर सकते हैं। रेस्ट ऑफ Search Page का मतलब सिंपल है, किसी ने कोई सर्च टर्म यूज किया, कोई बायर ने, प्रोडक्ट टॉप में आपका नहीं आ सकता, लेकिन रेस्ट ऑफ Search Page में कहीं ना कहीं वो दिखेगा। वो पहले पेज में हो सकता है, वो दूसरे पेज में, तीसरे पेज में, चौथे पेज में, पांचवें पेज में, दसवें पेज में, पचासवें पेज में, कहीं भी हो सकता है।
बट जब आपका ऐड लगेगा तो ऐसा नहीं है कि सर पहले भी तो दसवें में दिख रहा था बट ऐड लगा दिया तो अब क्या फ़ायदा, तो दसवें से सीधे एक में नहीं आएगा, दसवें से वो नौ में आठ में आ सकता है, तो वो भी रेस्ट ऑफ Search Page में आ जाएगा, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए रेस्ट ऑफ Search Page का मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी लगाया है, जो बाकी रेस्ट है, सर्च किया जर्सी, कोई भी नीचे जो आए वो रेस्ट ऑफ Search Page में ये एडवर्टीजमेंट लगाए हुए हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं टॉप ऑफ ब्राउज पेज। इसके लिए कौन से ब्रांड, अ, बिड कर सकते हैं? तो अगर आपका लार्ज ब्रांड या मीडियम ब्रांड है तो टॉप ऑफ ब्राउज पेज, ये देखिए टॉप ऑफ ब्राउज पेज के लिए आप bidding बढ़ा सकते हैं। तो टॉप ऑफ ब्राउज पेज क्या होता है? देखिए कई बायर कैसे खरीदते हैं, मान के चलिए उनको टी शर्ट खरीदना है बट उनको लिखना नहीं आ रहा है या फिर समझ नहीं आ रहा, सर्च करना है वगैरह वगैरह, वो आए बायर ऐप पे या फिर मोबाइल इस पे डेस्कटॉप पे, और वो, वो क्या करे, सबसे पहले वो फैशन में गए, फैशन से वो गए, अ, वुमेन आ गया, हाँ, मेंस टॉप वेयर में गए, मेंस टॉप वेयर से वो मेंस टी शर्ट में चले गए, तब उन्होंने यहाँ से क्लिक किया। तो इसको हम बोलेंगे ब्राउज पेज। यहाँ पे किसी ने सर्च टर्म नहीं यूज किया, सीधे ब्राउज किया, तो ब्राउज पेज हम इसको बोलेंगे। तो ब्राउज पेज के अगर आपको टॉप में bidding करनी है, टॉप में जाना है, और यहाँ से भी बहुत ज़्यादा सर्चेज होते हैं, बट बिलीव मी सबसे ज़्यादा जो सर्चेज होते हैं वो सर्च टर्म से होते हैं। आप ये लगा लो कि अगर 100 सर्चेज हो रहे हैं तो 100 में से 20 सर्चेज इस तरीके से ब्राउज करके होते हैं और बाकी 80 सर्च, 80 प्रोडक्ट परचेज ज़्यादा सर्च टर्म से होते हैं। तो सर्च टर्म में ज़्यादा फोकस करना ज़रूरी है। तो ब्राउज पेज में फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ में अगर आपको bidding, अगर आपका लार्ज ब्रांड है या मीडियम ब्रांड है तो आप bidding बढ़ा सकते हो। तो इसको हम बोलेंगे टॉप ऑफ ब्राउज पेज का, आइए टॉप ऑफ ब्राउज पेज, और ऑब्वियसली स्लॉट वही है 1 2 एंड 4, राइट। उसके अलावा यहाँ पे मैंने इसका स्क्रीनशॉट भी डाला है कि इस तरीके से ब्राउज होता है, तो इस तरीके से करना होता है। अब आ जाते हैं रेस्ट ऑफ Search Page. तो टॉप के जो one two and one two and four slot है उसको छोड़ के नीचे अगर आपको bidding करनी है तो उसको रेस्ट ऑफ ब्राउज पेज हम बोलेंगे। लास्ट आ जाते हैं product page. तो product page क्या होता है? product page का मतलब किसी भी बायर ने कहीं से भी किसी भी प्रोडक्ट पे क्लिक कर लिया, चाहे सर्च करके किया, चाहे ब्राउज करके किया, चाहे किसी में भी कर लिया। मान के चलिए उन्होंने इस प्रोडक्ट पे क्लिक कर दिया, तो इस प्रोडक्ट के ये इसको बोलेंगे product page, क्योंकि इस प्रोडक्ट में, इस पेज में प्रोडक्ट की डिटेल्स हैं तो इसको product page बोलेंगे। product page के नीचे जो भी एड्स आते हैं, जैसे आप देखोगे यहाँ पर भी कुछ एड्स आपको दिखेंगे, सिमिलर products में भी आपको कुछ एड्स दिखेंगे, बट अभी नहीं दिख रहा है क्योंकि मैं ब्राउजिंग में मैंने इसमें कर रखा है डेस्कटॉप में। आप मोबाइल में देखोगे तो आपको मिल जाएगा, मैं आपको स्क्रीनशॉट भी अभी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे नीचे आपको काफ़ी ज़्यादा सजेशंस आते हैं, बॉट टुगेदर, सिमिलर, तो उसमें जो एड्स लगे होते हैं उसको बोलते हैं हम product page. तो product page के लिए भी bidding काफ़ी फायदेमंद होती है। स्क्रीनशॉट भी मैंने यहाँ पे अटैच कर रखा है। देखिए प्रोडक्ट कोई भी सर्च किया मैंने, थोड़ा नीचे आए, सिमिलर products आया, और यहाँ पे देखिए इस पे भी ऐड चला हुआ है। थोड़ा नीचे आएंगे तो ये बॉट टुगेदर, इन पे भी ऐड चला हुआ है, राइट। तो इसको बोलेंगे product page. अब आपको एक चीज़ क्लियर हो गई होगी कि आपको जब भी ऐड चलाना है आपका ब्रांड किस लेवल का है, आपको उस हिसाब से किस में bidding विनिंग में रखनी है। अदरवाइज आप अगर सीधे ऐड चला दोगे तो सब में जो बिड है वो 1.18 की चली जाएगी और आपकी रैंकिंग कुछ हद तक इंप्रूव हो जाएगी। बट अगर आपको अपनी रैंकिंग बहुत अच्छी करनी है, आपका कन्वर्जन बहुत अच्छा करना है, आपका ब्रांड अच्छे से बिल्ड करना है, अच्छे से प्लेसमेंट करना है, तो आपको ये स्ट्रेटजी से चलना पड़ेगा कि आपका ब्रांड का लेबल क्या है और उस हिसाब से आप किस लेवल पर कौन सा ऐड में आपको bidding चलानी है, राइट। इसके अलावा लार्ज अगर ब्रांड्स अगर आप बन गए हो तो पीसीए एड्स के लिए भी आप फोकस कर सकते हो। पीसीए एड्स क्या होता है? सिंपल, अब कभी-कभी आपने देखा होगा कोई भी प्रोडक्ट आप सर्च करते हो, कोई भी प्रोडक्ट क्या मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए टी शर्ट हमने सर्च करा तो यहाँ पे स्पॉइल का ऐड आ गया। चलिए ये तो फ्लिपकार्ट का ही है, बट आपने देखा होगा कई बार स्पेशली फ़ोन में जब भी आप कोई प्रोडक्ट सर्च करते हो, जैसे कि आपने यहाँ पर मान के चले मैं फेस वॉश सर्च करता हूँ, तो फेस वॉश सर्च करोगे तो अभी तो ये ब्राउजिंग में नहीं दिखा रहा, बट मोबाइल में यहाँ पर बैनर भी दिखेगा किसी का, किसी ब्रांड का, बड़े ब्रांड का, या साइड में भी यहाँ पर दिखेगा, या नीचे आते रहोगे तो बीच-बीच में भी एड्स अलग से स्लैब उस ब्रांड का बना हुआ होगा, तो उसको बोलते हैं PCA ads, product contextual ads. उस पर भी मैंने डिटेल वीडियोस ऑलरेडी बना रखी हैं, वो आप कैसे कैसे चला सकते हो वो मैं flipkart ads वाली जो प्लेलिस्ट में बोली है उसी में मैंने ऐड कर दी है। तो ये थी the complete bidding strategy for Flipkart CPC. I hope बहुत कुछ सीखने को आपको मिला होगा। अगर बहुत कुछ सीखने को मिला है, एक लाइक और एक कमेंट और एक शेयर मुझे चाहिए भाई, कैसे भी आगे सीरीज में तभी कंटिन्यू करूंगा। बारहवीं वीडियो है ये flipkart ads पे। मैं चाहता हूँ कम से कम मैं इस पे दो तीन वीडियोस और बनाऊँ ताकि और डीप में मैं इस पे लेके जाऊँ। आप मुझे स्पेसिफिक टॉपिक देना चाहते हो कुछ तो दे सकते हो, मैं उस पर डीप एनालिसिस करके उस पर वीडियो बना दूंगा। मेरी टीम का नंबर आपको फर्स्ट कमेंट और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए यहाँ तक थी flipkart ads की ये bidding से bidding वाली वीडियो। लास्ट में दो वीडियो छोड़ के जा रहा हूँ, उनको ज़रूर देख लेना ताकि बेसिक्स आपका इंप्रूव हो जाए। Till then thank you very much, keep selling on Flipkart.